ओके, तो इन प्रीवियस 23 चैप्टर्स तक आपने लगभग मैक्सिमम बेसिस बेसिक जो रहते हैं Python के वो लगभग आपने क्लियर कर लिए, ठीक है। अब थोड़ा सा ना हम कोर पे जाते हैं ना, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस पे जाते हैं, थोड़ा सा टफ वर्जन पे जाते हैं Python के, क्योंकि जैसे मैंने बताया था कि स्टार्टिंग में हर लैंग्वेज शुरुआत में एक ईजी होती है, धीरे धीरे वो टफ होती जाती है क्योंकि उसकी functions ही वैसे होते हैं, ठीक है। तो आप समझ लो 23 से हमारा Python का बेस एकदम एक्चुअल Python स्टार्ट हम कर रहे हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बना लेता हूँ हमारा ट्वेंटी फोर्थ tutorial और इसमें मैं आपको बताऊंगा Python functions के बारे में, ठीक है। Python functions <clears throat> dot py. अब देखो, आपने थ्रू आउट द सीरीज आपने मेरे मुंह से सुना होगा functions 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 होता क्या है बेसिकली? functions कुछ नहीं है, एक सिंपल ब्लॉक ऑफ कोड है, ठीक है, जिसे जो तभी रन होता है जब उसको कॉल किया जाता है। मतलब Python function क्या है, एक सिंपल एक कोड हम लिख देते हैं और उसको किसी से रेफरेंस दे देते हैं, ठीक है, और जब उसकी ज़रूरत होती है हम उसको कॉल कर लेते हैं, ठीक है। इसके अंदर आप आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो, parameters पास कर पास कर सकते हो, और जो ये रिजल्ट देता है वो रिजल्ट लगभग लगभग डेटा से रिलेट होता है, ठीक है। तो थ्योरी को ख़त्म करके सीधे मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूँ कि बेसिकली ये functions हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं। चलो लेट्स <clears throat> एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। आ, किसी भी function को बनाने के लिए, जैसे कि मान लो मैं एक लेता हूँ प्रिंट, प्रिंट और राउंड ब्रेसेस में यहाँ दे देता हूँ मैं hello this is Sharad Khare, ठीक है। देखो मैंने इसको सिंपल दिया, ठीक है, print this is Sharad Khare. इसको मैं एक बार हटा देता हूँ और इसको रन करते हैं, सिंपल, ठीक है। हमने आगे पीछे कुछ भी नहीं दिया, कुछ भी वैल्यू, कोई भी पैरामीटर पास नहीं किया। देखो इसने simple hello this is Sharad Khare हमको प्रिंट कर दिया। अब मैं चाहता हूँ कि इसे किसी वेरिएबल में डिनोट करूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ x की वैल्यू दे दूंगा, कुछ भी दे दूंगा, लेकिन मैं यहाँ पे अब क्या करूँगा, एक function बनाता हूँ, ठीक है। कैसे बनाता हूँ देखो, सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ creating and calling a function, ठीक है। मैं यहाँ सबसे पहले लिखूंगा डिफाइन, क्योंकि मुझे किसी चीज़ को क्रिएट करना है तो हम डिफाइन करने के लिए DEF का यूज़ करते हैं, ठीक है। किसी भी function को बनाने के लिए आप DEF का यूज़ करोगे, डिफाइन, ओके। अब यहाँ पे डिफाइन पे आप अपने एक function का नाम दे दो, कुछ भी function दे दो जिसके अंदर आप ये इसको प्रिंट कराना चाहते हो, hello this is Sharad Khare को। मैं यहाँ पे दे देता हूँ एक माई अंडर स्कोर function, ठीक है, और इसको <clears throat> ऐसे कर देते हैं, उसको फंक्शनेट कर देते हैं, ठीक है। अब देखो ये तो बन गया।
ये एक फॉर्मेट है, आप यहाँ पे कुछ भी दो, ठीक है। साथ में आपको ये function का राउंड ब्रेसेस देना है, ओके। अब जैसे कि मैं एक function डिफाइन कर रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, क्या डिफाइन करूँगा, यहाँ पे सबसे पहले मैं दूंगा इसको कंडीशन, ठीक। अब यहाँ पे देखो इंडेंटेशन बाय डिफ़ॉल्ट आएगा, जो हमने पहले भी देखा। अब मैं सिंपल यहाँ लिख देता हूँ प्रिंट और <clears throat> एक स्ट्रिंग पास कर देते हैं और सेम पास करते हैं, hello this is Sharad Khare, ठीक है। तो अब इसको आप समझो कि ये मैंने क्या किया। मैंने एक function बनाया डिफाइन से, मैंने डिफाइन किया माई function और उसके अंदर मैंने पास कर दिया print hello this is Sharad Khare. मतलब जब मैं इस function को कॉल करूँगा, जब भी मैं इस function को प्रिंट करूँगा या कुछ भी करूँगा तो सीधे सीधे hello this is Sharad Khare print हो जाएगा, ठीक है। ये है हमारा function. इसको इस तरह से क्रिएट करते हैं और इसको कॉलिंग करने के लिए आप जाओ नीचे, ओके, इंडेंटेशन से बाहर आ जाओ और सिंपल माई function बस यहाँ पे कॉल कर दो, कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। यहाँ हमने उसको क्रिएट किया, यहाँ पे हमने उसको कॉल कर दिया। अब जैसे ही मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा, देखो यहाँ पे hello this is Sharad Khare print होके आ जाएगा, ठीक है। ये देखो ऐसे कर देते हैं, ठीक, आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये देखो hello this is new Sharad Khare आ गया। इस तरीके से बेसिकली आप function बनाते हो और उसको कॉल करते हो, ठीक है। अब इसके अंदर तीन चार चीज़ें होती हैं। एक होता है आर्ग्यूमेंट, जो आपने बहुत नाम सुना होगा, आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट, ये टर्म, ये होता क्या है आर्ग्यूमेंट, ठीक है। तो मैं इसका लगता हूँ डेफिनेशन ऑफ आर्ग्यूमेंट, ठीक है। ये क्या है बेसिकली, देखो कोई भी इंफॉर्मेशन अगर function के अंदर लिखी जाती है उसको हम आर्ग्यूमेंट कहते हैं, ठीक है। बेसिकली क्या होता है, आर्ग्यूमेंट जो होता है function name के बाद दिया जाता है, या फिर parentheses जो होता है ना, राउंड parentheses, ये इसके अंदर दिया जाता है, ठीक है, ओके। तो मैं यहाँ पे यहाँ पे लिख भी देता हूँ, ठीक है, arguments are specified sorry after the function name and inside the parent. Uh, इसकी स्पेलिंग मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, आई थिंक यही होती है इसकी स्पेलिंग, होगा तो आप गूगल में चेक कर लेना यार, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो नीचे आ जाओ। अब ओके, अब मान लो कि आपको एक से ज़्यादा आर्गुमेंट देना रहता है तो आप क्या करते हो, उनको एक कॉमा से सेपरेट करते हो, ठीक है। हमने ये किया हुआ है, ठीक है, लेकिन मैं आपको जस्ट अभी डेफिनेशन बता रहा हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए, फिर आपको इसका प्रैक्टिकल दिखाऊंगा, ठीक है। ठीक है, मैंने मतलब कॉमन से, कॉमा से उसको सेपरेट करते हैं। अब सिंपल सा एक एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें कि हम एक function को कॉल करेंगे, ठीक है, और उस function में हम <coughs> फर्स्ट नेम और बाकी सब चीज़ें जो हैं उसको पास ऑन कर देंगे। ओके, तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, एक function डिफाइन करता हूँ और इसको भी दे देता हूँ माई function. ओके, और इस function के अंदर मैं एक आर्ग्यूमेंट पास करता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ एफ नेम, ठीक है। अब इसको मैं दे देता हूँ एक कंडीशन, मैंने आर्ग्यूमेंट पास किया एक माई function में एफ नेम का, उसको मैंने कंडीशन दे दी कि प्रिंट कर दो। क्या प्रिंट कर दो आप, पहले तो प्रिंट कर दो एफ नेम जो आर्ग्यूमेंट था as it is, plus concatenation का हम यूज़ करेंगे, ठीक है। और कॉन्केटिनेशन का यूज़ करने के बाद मैं यहाँ पे दे देता हूँ R E F S N E S, ठीक है। ये क्या होता है बेसिकली जो मैंने यहाँ पे लिखा अभी, देखो होता क्या है कि आप मान लो आम, कुछ भी पास कर लो, मैं यहाँ पे चलो पास कर देता हूँ, यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ मान लो खरे, जस्ट सपोज, ठीक है। मैं वैसे नहीं लिखता, मैं यहाँ पर ऐसे लिखने वाला था, कुछ भी लिखने वाला था, लेकिन मैं यहाँ खरे लिख देता हूँ, ठीक। अब मैं नीचे जाता हूँ, इंडेंटेशन से बाहर आता हूँ और अब माई function को कॉल करता हूँ, माई function, ठीक है। और इसके अंदर मैं यहाँ पे एक स्ट्रिंग पास कर देता हूँ, मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ पहला Sharad, ठीक है, दूसरा फिर ले लेता हूँ एक और इसके अंदर पास कर देता हूँ मान लो आ, संजय, ठीक है, एक और ले लेता हूँ और इसके अंदर पास कर देता हूँ मैं मान लो आ, दिलीप, जस्ट एक एग्जांपल, ओके। अब ये क्या करेगा बेसिकली, देखो मैंने क्या किया हुआ है, मैंने कॉन्केटिनेशन का यूज़ किया है, मैंने एफ नेम दिया हुआ है, एक function मैंने बनाया है एफ नेम नाम का, और एफ नेम मैंने यहाँ प्रिंट आउट कर दिया, कॉन्केटिनेशन यूज़ किया और वहाँ पे मैंने एक इसके अंदर एक स्ट्रिंग पास कर दिया।
तो मतलब क्या होगा कि एफ नेम के अंदर जो functions हैं, मतलब पहला, दूसरा, तीसरा, शरद, संजय, दिलीप, ठीक है, इन सब में कॉन्केटिनेशन मतलब शरद यहाँ पे आएगा प्लस कॉन्केटिनेशन स्पेस खरे, तो ये क्या हो गया शरद खरे, ये क्या हो गया संजय खरे, ये क्या हो गया दिलीप खरे। ठीक है, देखो हम प्रिंट करते हैं इसको, ये देखो, ठीक है। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, हमने क्या किया, एक आर्ग्यूमेंट इसके अंदर पास किया, ठीक है, function ही बनाया हमने, उसमें एक आर्ग्यूमेंट पास किया कि इस आर्ग्यूमेंट के अंदर हम यहाँ पे जो जो देंगे माई function पे, उसके साथ ये कॉन्कैटिनेशन पे यूज़ हो जाएगा। आप यहाँ पे अपने हिसाब से दे सकते हो, मैं आपको आर्ग्यूमेंट की बात बता रहा हूँ कि आर्ग्यूमेंट को यूज़ कैसे किया जाता है। ज़रूरी नहीं है कि आप केवल कॉन्कैटिनेशन में इसका यूज़ करो, ठीक है। आप जस्ट एज अ ले लो कि हमने कोई एक बड़ी सी चीज़ कॉपी करी है और कॉपी करके हम एक जगह पे उसको रिप्लेस करते जा रहे हैं, तो बस हमने एक बार इस function को कॉल किया, माई function को, और देखो उसके अंदर जो भी हमने पास ऑन किया उसको उसने एफ नेम से एक्सचेंज कर दिया। ठीक है, कई जगह पे ये जो आर्ग्यूमेंट लिखा है ना, आर्ग्यूमेंट, इसको आप कुछ इस तरह से भी देखोगे। मैं यहाँ लिख देता हूँ क्योंकि इसमें आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। कई बार जैसे आप इंटरव्यू दोगे ना जब, तो वहाँ पे आर्ग्यूमेंट नहीं लिखा होता, वहाँ पे लिखा होता है ए आर जी एस, ऐसा लिखा होता है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, ये इसका शॉर्ट एंड है Arguments का, ठीक है। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखना। अब ये समझना है कि पैरामीटर, पैरामीटर और आर्ग्यूमेंट, ये दोनों के दोनों चीज़ें अलग-अलग कैसे होती हैं, ठीक है। देखो पैरामीटर और आर्ग्यूमेंट कोई भी सेम चीज़ के लिए यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि दोनों के अंदर हम इंफॉर्मेशन को पास कर सकते हैं और दोनों को एज अ function हम कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर functions की हम बात करें, ठीक है, तो जो पैरामीटर होता है वो parentheses के अंदर होता है function डेफिनेशन पे, ठीक है, और आर्ग्यूमेंट क्या है, एक वैल्यू है, है ना। function इसके अंदर हो गया और आर्ग्यूमेंट क्या हो गया, एक वैल्यू हो गई। इस चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखना, दोनों में बेसिकली अंतर यही है। अब इसमें फ़ायदा ये होता है कि आ, function तो हमेशा आपका एक ही बनेगा, एक ही क्रिएट होगा। जैसे देखो यहाँ पे हमने एक function बनाया, लेकिन आर्ग्यूमेंट जो होता है ना, आर्ग्यूमेंट आप उसके अंदर अनलिमिटेड क्रिएट कर सकते हो।
ठीक है, जैसे देखो यहाँ हमने एफ नेम दिया, बस यहाँ पर मैं कोई और फंक्शन ले सकता था, कुछ और लिख सकता था, वो हो सकता है। ठीक है, मैं देखो इसको एक डिफाइन करके आपको एग्जांपल में बताता हूँ। इसको पहले यहाँ दे देता हूँ नंबर ऑफ Arguments. एक चीज़ और आपको बताता हूँ इससे पहले, आपको अगर यहाँ पे लगेगा ना कि थोड़ा सा टफ जा रहा है तो उसको आप इग्नोर करना, ठीक है। पूरी सीरीज़ को, पूरी प्लेलिस्ट को आप कंटिन्यू देखते जाओ बस। कई कई चीज़ें ऑन द स्पॉट समझने वाली नहीं होती हैं, उनको किसी डेफिनेशन या प्रॉपर एग्जाम्पल या फिर लाइव प्रोग्राम से ही समझा जा सकता है। तो जो मैं आपको बता रहा हूँ अभी, आप समझो ये ऑलरेडी रटने की चीज़ है और इस तरीके से ही काम करेगी। इसकी और कोई अलग से तरीका या कोई अलग आ, इसका वे नहीं है कि मैं आपको डिफाइन करूँ, ये करती ही ऐसे काम है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको बहुत सिंपल तरीके से समझाने का। तो अगर टफ लगेगा तो इसको छोड़ना मत, इसको कंटिन्यू करना, ठीक है। धीरे धीरे जब हम आगे बनाएंगे ना, एक एक सीरीज़, एक एक चैप्टर्स, आपको ये प्रॉपर क्लियर होता जाएगा। जैसे आपको पुरानी चीज़ें क्लियर होती गई, आप लिखना सीख गए, है ना, प्रॉपर वैसे ही होगा। तो मैं यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ फिर से कि कंटिन्यू करना सीरीज़ को, डरना मत कि यार ये अब समझ में नहीं आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं है आपको समझ में ना आए, आ जाएगा। ओके, चलो अब वापस आते हैं नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट में, जो मैं आपको बता रहा था कि एक फंक्शन के अंदर हम डिफरेंट टाइप ऑफ आर्ग्यूमेंट जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। तो अब नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट तो मैंने लिखा है, लेकिन ये अनलिमिटेड नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट नहीं होता है, ठीक है, इसकी भी लिमिटेशन होती है। दो आर्ग्यूमेंट, तीन आर्ग्यूमेंट तक आप मैक्सिमम कर सकते हो। तो जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ अभी, उसमें हम दो आर्ग्यूमेंट पे करेंगे, ए आर जी एस। देखो मैं सिंपल फॉर्म इसका लिख दे रहा हूँ, ठीक है, दो आर्ग्यूमेंट से। तो अब क्या करते हैं, यहाँ पर फिर से एक फंक्शन बनाते हैं और इस बार मैं फंक्शन का नाम छोटा कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए, लेकिन चलो वही रखता हूँ, नहीं तो क्या होगा कि आप भी कंफ्यूज हो जाओगे। और इसको बेस्ट प्रैक्टिस में ले आओ जो मैंने लिखा है माई फंक्शन। अब माई फंक्शन के अंदर मैं एक तो फर्स्ट नेम पास करा देता हूँ। अब देखो मैंने बोला था कि आर्ग्यूमेंट को सेपरेट आप किससे करोगे, कॉमा से करोगे। तो हमने एक फंक्शन, एक आर्ग्यूमेंट तो बना दिया। अब मैं एक दूसरा लेता हूँ लास्ट नेम, एल नेम कर देता हूँ इसको, ठीक है। और यहाँ पे दे देता हूँ कंडीशन। अब यहाँ पे इसको बोल देता हूँ कि भाई आप प्रिंट कर दो। किसको प्रिंट कर दो, पहले तो जो हमारा एफ नेम वाला आर्ग्यूमेंट है उसको प्रिंट करो, प्लस उसको ज्वाइन करने के लिए हम कॉन्कैटिनेशन दे देते हैं। अब यहाँ पे एक मैं स्पेस दे देता हूँ, इन कॉमा देके स्पेस दे देता हूँ ताकि बीच में स्पेस आ जाए। अब यहाँ पे प्लस ले लेता हूँ और यहाँ पे ले लेता हूँ हमारा दूसरा आर्ग्यूमेंट एल नेम।
मैंने प्रिंट किया एफ नेम, फिर मैंने बीच में स्पेस दिया, ठीक है, क्योंकि जैसे शरद खरे है तो बीच में स्पेस आया तो हमने वैसे ही लिया, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम के बीच में स्पेस। ओके, ये मेरा काम हो गया पूरा। अब मैं इंडेंटेशन से बाहर आ जाता हूँ और सीधे सीधे जो मैंने function बनाया है मैं इस function को कॉल करता हूँ और उसके कॉल के अंदर इसके अंदर एक वैल्यू पास कर देता हूँ। जो पहला वाला है एफ नेम, एफ नेम में पास करता हूँ शरद, ठीक है। अब इसको सेपरेट करने के लिए मैं कॉमा दूंगा, है ना, और उसके बाद मैं लास्ट में ला, लास्ट नेम में पास कर देता हूँ खरे, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पे स्पेस नहीं दिया हुआ है इन दोनों के बीच में कहीं पर भी। क्यों नहीं दिया हुआ है? क्योंकि ऑलरेडी मैंने जो प्रिंट स्टेटमेंट मैंने लिया है, प्रिंट स्टेटमेंट में मैंने यहाँ पे आर्ग्यूमेंट के बीच में स्पेस दे दिया है कॉन्केटिनेशन के साथ में, तो मुझे यहाँ स्पेस देने की ज़रूरत नहीं है। तो अब क्या होगा, जब मैं इस function को कॉल करूँगा तो शरद खरे प्रिंट होगा, क्योंकि शरद एफ फर्स्ट नेम में चला गया और लास्ट नेम में खरे चला गया, ठीक है। तो ये मैंने माई function को क्रिएट किया और ये मैंने उसको यहाँ पे कॉल कर दिया, उसके अंदर एक वैल्यू पास करवा के। अब इसको रन करते हैं तो देखो शरद खरे प्रिंट होके आएगा, ठीक है, आ गया, प्रिंट हो गया, ठीक है। तो होपफुली आपको functions जो हैं ये प्रॉपरली डिफाइन हो गए होंगे। अब इसमें एक चीज़ होती है, मैं उसको क्लियर कर दे रहा हूँ पहले ही। जब आप यहाँ पे दो आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हो तो भूल के भी, भूल के भी आप यहाँ पर उसको स्किप मत करना। आप बोले मैं भूल गया, मैं इसको सेव कर देता हूँ, भूल गया, तो ये एक्चुअल में रन नहीं होगा। देखो एरर आ गया, my function missing required one position argument L name, ठीक है। ये गलती नहीं करना, और ये गलती जनरली कभी-कभी हो जाती है, ठीक है। हम भगवान नहीं हैं, हम इंसान हैं, गलतियां होती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब आप किसी प्रोग्राम में गलती करोगे <laughs> तो वो आपके लिए भारी पड़ जाएगी, ठीक है। ये गलती नहीं करना, ओके। अब इसमें एक चीज़ और होती है जिसको मैं कहता हूँ कि आर्बिट्रेरी आर्ग्यूमेंट, मतलब कि एक, एक function के अंदर कितने आर्ग्यूमेंट पास कराने हैं अगर हमको नहीं पता तो क्या करना चाहिए। जब मैं यहाँ पे पहले लिखता हूँ आर टी आर, रुको, आर्बिट्रेरी आर्ग्यूमेंट की स्पेलिंग क्या होती है, R R R R B I T A R Y, ठीक है, नहीं टी आर ए आर वाई होती है, हाँ यार ये स्पेलिंग मतलब ये आर्बिट्रेरी है, ठीक है। अगर इसका स्पेलिंग में कुछ गलती होगा ना तो आप लोग गूगल सर्च कर लेना, ठीक है। Arguments, क्योंकि मैं स्पेलिंग मिस्टेक ना कुछ ज़्यादा ही करता हूँ, ये मेरी प्रॉब्लम है।
और मैं इसको शॉर्ट फॉर्म दे देता हूँ इस तरीके से। इसको लिखा ऐसे जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे ऐसे लिखा है। तो अब इसका बेसिकली क्या सीन है, देखो अगर आपको नहीं पता कि एक function में आपको कितने आर्गूमेंट पास करने हैं, कई बार हमको नहीं पता होता, ठीक है, और लेकिन हम उसको डिफ़ाइन भी करना चाहते हैं लेकिन हमको पता भी नहीं है, जो हमने यहाँ गलती करी थी, यहाँ पर तो जैसे हमको पता था तो हमने कर दिया, लेकिन कई बार क्या होता है कि इसके नीचे हमारे पास बहुत सारे functions होते हैं और हम भूल जाते हैं कि कितना आर्ग्यूमेंट पास करना है। तो अगर आप उस कंडीशन पे हो कि आपको नहीं पता कितना आर्ग्यूमेंट पास करना है, लेकिन फिर भी आपको माई function को कॉल करना रहता है, तो आप इस तरीके के फॉर्मेट का यूज़ करेंगे, ठीक है। इसका एक एग्जांपल लेते हैं। मैं फिर से एक function बनाता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैं बोलूँगा मैं एक function बनाता हूँ तो आप समझ जाना कि मैं डी ई एफ लिखने वाला हूँ, डिफाइन, ओके। अब मैं एक माई function बनाता हूँ, F U N C T I O N, ठीक है, माई function बनाता हूँ। अब इस माई function में मैं क्या करूँगा, एक वैल्यू पास करता हूँ, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे दे देता हूँ, जैसे किसी के मान लो दो बच्चे हैं, मैं एक किड करता हूँ, ठीक है, मतलब किड्स, ओके। अब यहाँ पे देखो मैं लगाता हूँ स्टार, मतलब मान लो किसी के किसी हमने दो आर्ग्यूमेंट पास करने हैं, दो बच्चों के नाम पास करने हैं, लेकिन वो तो किड्स के ग्रुप में ही है, लेकिन मुझको पता नहीं है ना कि कितने होंगे, दो होंगे, तीन होंगे, चार होंगे, मुझको नहीं पता, मैं आगे कितने भी दे सकता हूँ, ओके। तो मैं यहाँ पे स्टार लगाऊंगा और इनको एक ग्रुप से एक आर्गूमेंट पास करूँगा किड्स, या कुछ भी आप यहाँ पास करो, ओके। अब नीचे आ जाओ, इनको कंडीशन दे दो, अब यहाँ पे प्रिंट कर दो। प्रिंट क्या कर दो, एक बढ़िया सी हम स्ट्रिंग बनाते हैं कि the the Y O U Y O U N G E S youngest child is, ऐसे ले लेता हूँ। देखो स्पेस देता हूँ। अब मैं यहाँ पे कॉन्कैटिनेशन का यूज़ करता हूँ और यहाँ पे पास कर देता हूँ हमारा आर्ग्यूमेंट। तो जब आर्ग्यूमेंट पास करोगे तो ये स्टार यूज़ नहीं करोगे, ठीक है, स्टार केवल ऊपर जाएगा माई function में डिफाइन करने के लिए। आप सीधे यहाँ किड्स लिखोगे, ओके। और किड्स में आपको कितनी वैल्यू पास करनी है उसके लिए आप एक लिस्ट ले लोगे, ठीक है। लिस्ट से लिस्ट कैसे हमने ली, कैसे समझ गए आप, हमने स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ किया। Square bracket is for list, हमने पहले पढ़ा हुआ है, ठीक है। एक लिस्ट मैंने ले ली। अब ये लिस्ट के अंदर मैं आ, तीन वैल्यू पास करूँगा, मतलब तीन बच्चों के नाम पास करूँगा। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि लिस्ट की इंडेक्सिंग कहाँ से शुरू होती है, ज़ीरो से। तो तीन वैल्यू लेनी है, मतलब मुझे कहाँ से शुरू करना पड़ेगा, इसको दो देना पड़ेगा, ज़ीरो वन टू, है ना, ये हमने लिस्ट में देखा था, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर कन्फ्यूज़न है और आप पहली बार आए हो इस सीरीज़ में, तो आप एक बार इसके पुराने चैप्टर्स में चले जाओ, वहाँ पर चैप्टर नंबर टेन है और chapter number ten, eleven, twelve, thirteen, yes, chapter number ten, eleven, twelve, thirteen में मैंने लिस्ट को डिफाइन किया हुआ है प्रॉपर तरीके से। आप वहाँ पे जाके इस लिस्ट को समझ लेना कि ये वाला वैल्यू कैसे आया, ठीक है। मुझे तीन बच्चों के नाम देने हैं तो उसकी इंडेक्सिंग ज़ीरो से शुरू होती है, तो ज़ीरो वन टू, इसलिए मैंने यहाँ टू दे दिया, ठीक है। अब मैं नीचे क्या करूँगा, कॉल किसको करूँगा, तीन बच्चों के नाम कॉल कर लूँगा। हम्म, अब देखो नीचे आ जाते हैं, इंडेक्सिंग से बाहर आ जाओ आप, इंडेंटेशन से। अब यहाँ पे माई फंक्शन को कॉल कर लो, और माई फंक्शन के अंदर क्योंकि किड्स है मेरा आर्ग्यूमेंट, अब आर्ग्यूमेंट में मैंने तीन लिस्ट में तीन दिया हुआ है, तीन नाम, तो मैं यहाँ पहला नाम पास करा देता हूँ, पहला नाम पास करा देता हूँ, मान लो आ, मैं पास करा देता हूँ चिंटू, चिल्टू हो गया ना, चिंटू पास करा देता हूँ। एक दूसरा नाम पास कराता हूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा, कॉमा देना पड़ेगा, राइट, ठीक है। आप आराम से सीख जाओगे। यहाँ पे करा दो मिंटू, ये एल क्यों आ जा रहा है बार बार, ओके, और एक करा दो पिंकू, ठीक है, हो गया हमारा क्लियर। अब देखो इसमें कुछ बचा है नहीं, हमने तीन नाम पास करा दिए क्योंकि लिस्ट में हमने आर्ग्यूमेंट पे तीन बोला था, इसलिए मैंने यहाँ दो लिखा, ज़ीरो वन टू, ओके। अब देखो क्या होगा, यहाँ पे आएगा द यंगेस्ट चाइल्ड, क्या आएगा, द यंगेस्ट चाइल्ड इज कौन सा, कौन सा आएगा, थर्ड वाला। क्यों आएगा, क्योंकि मैंने तीन बच्चों के नाम दिए यहाँ पे, ज़ीरो वन टू, क्लियर। अगर मैं देखो यहाँ पे इसको करता हूँ थ्री, तो क्या होगा, मुझे यहाँ पे चार या पांच बच्चों के नाम देने पड़ेंगे, ठीक है, तब मैं करवा पाऊंगा। अब मान लो मैंने यहाँ पे दे दिया टू, ओके, तो मतलब ये दूसरा बच्चा जो मैंने बताया आपको ज़ीरो वन टू, अगर मुझे इस बच्चे को बड़ा या छोटा करना है, यंगेस्ट बच्चा, तो मुझे यहाँ पे करना पड़ेगा वन। देखो माई फंक्शन के अंदर यहाँ पे आप कितने भी पैरामीटर्स को पास करा सकते हो, अनलिमिटेड नंबर ऑफ आपको जो कराना है, लेकिन आपको ओवरऑल जो शो करना है आर्ग्यूमेंट में, आर्ग्यूमेंट में आपको वही शो करना पड़ेगा जो आप चाहते हो। तो जैसे मैं यहाँ पे पिंकू जो है उसको कराना चाहता हूँ, तो इंडेक्सिंग के हिसाब से ये ज़ीरो वन टू हुआ सेकंड वाला, तो थर्ड वाला तो ज़ीरो वन टू मतलब पिंकू यंगेस्ट चाइल्ड हुआ। तो यहाँ पे क्या लिख के आएगा हमारे पास, the youngest child is Pinku, okay. देखो रन करते हैं, Typo error, my function takes two position argument but three were given given. अच्छा ओके ओके ओके, ये हमने ना यहाँ पे माई functions कर दिया था, ठीक है। मैं यहाँ एस लगा देता हूँ, सॉरी ये गलती हुई है मेरे से, वो टाइपो एरर आ गया था एक्चुअल में। यहाँ हमने कुछ और डिफाइन किया, यहाँ हमने दिया कुछ और। अब इसको फिर से रन करते हैं, ये देखो आ गया the youngest child is Pinku. Okay, मतलब मैंने क्या किया, इंडेक्सिंग के हिसाब से जो मेरा यंगेस्ट चाइल्ड है उसके अंदर जो मैंने वैल्यू पास करी थी माई function के अंदर, उस वैल्यू से मैंने लिस्ट के ज़रिए पिंकू को मैंने पिक किया और वहाँ पे उसको स्ट्रिंग में प्रिंट करके शो कर दिया, ठीक है। तो ये बेसिकली है हमारा माई function का आर्ग्यूमेंट, ठीक है। इसी में इसी में एक और होता है जिसको हम कहते हैं KEYWORD आर्ग्यूमेंट। तो मैं इसको भी आपको बता देता हूँ कि ये KEYWORD आर्ग्यूमेंट जो होता है ये क्या होता है। एक कमेंट ले लेते हैं और यहाँ लिख देता हूँ KEYWORD ARGUMENTS, ठीक है। KEYWORD आर्ग्यूमेंट क्या होता है, बेसिकली कुछ इस तरीके का होता है, हम की लिखते हैं और इज इक्वल टू जो वैल्यू होती है वो लिखते हैं, ठीक है। इस तरह से लिखा जाता है उसको। मैं इसको आपको एक प्रॉपर एग्जांपल से समझाता हूँ। सबसे पहले तो हम एक डिफाइन कर लेते हैं, ठीक है, my function F U N C T I O N. इस बार वो गलती नहीं करेंगे हम टाइपो एरर वाली। और देखो यहाँ पे इसके अंदर मैं तीन आर्ग्यूमेंट पास करता हूँ, ठीक है। पहला पास कर देता हूँ चाइल्ड वन, ओके, ऐसा कर देता हूँ, चाइल्ड टू और चाइल्ड थ्री। ये तीन आर्ग्यूमेंट मैंने यहाँ पे पास कर दिए, ओके। और अब इस पे हम कंडीशन लगाते हैं कि भाई आप प्रिंट ले लो, किसको प्रिंट ले लो, आ, आप यहाँ पे ले लो same the youngest child is, और स्पेस देके हम यहाँ पे कॉन्कैटिनेशन यूज़ कर लेते हैं और यहाँ पर मैं डायरेक्ट आर्ग्यूमेंट को पास कर देता हूँ, ठीक है। कौन सा आर्ग्यूमेंट, चाइल्ड थ्री पास कर देता हूँ, ठीक है, कि ये सबसे यंगेस्ट चाइल्ड है, ओके। अब देखो मैं इसको कॉल करता हूँ इंडेंटेशन से बाहर आके माई function, ठीक है, माई function, और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ child one is equal to, ये देखो ये जो मैं दे रहा हूँ ना आपको वैल्यू वाला, की वैल्यू की वैल्यू, इस तरह से इसको लिखा जाता है। चाइल्ड वन, मैं डायरेक्ट इसको डिनोट कर दे रहा हूँ वैल्यू ना लिख के, चाइल्ड वन, चाइल्ड वन का नाम मैं दे देता हूँ मान लो सेम चिंटू, ओके। फिर कॉमा देके मैं लिखता हूँ चाइल्ड टू, और चाइल्ड की टू को दे देता हूँ मैं मिंटू, ओके। और यहाँ पे फिर कर लो आप चाइल्ड थ्री, और चाइल्ड थ्री को दे देता हूँ पिंकू, ठीक है, जो मैंने पहले किया था। बस हमारा ओवर। पहले वाले में हमने क्या किया, डायरेक्टली यहाँ पे आर्गूमेंट जो वैल्यूज़ थी उस वैल्यू को पास कर दिया। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे तीन आर्गूमेंट लिए और आर्गूमेंट में मैंने डायरेक्ट वैल्यू पास करी। इन दोनों में बेसिक अंतर क्या होता है कि कई बार क्या होता है, आपके पास अलग अलग तरीके के डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, आपने कुछ लिख दिया, लेकिन आप जैसे चाइल्ड वन लिख दिया यहाँ पे आपने, चाइल्ड टू लिख दिया आपने, चाइल्ड थ्री लिख दिया, यहाँ पे आपने चिंटू मिंटू पिंकू लिखा, तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होगा, जो पहला वाला वैल्यू है वो पहले वाले आर्ग्यूमेंट में जाएगा, दूसरा वाला दूसरे आर्ग्यूमेंट में, तीसरा वाला तीसरे आर्ग्यूमेंट में। इसके थ्रू क्या है, आप चेंज कर सकते हो। आप यहाँ पे क्या करो, इसको कर दो चलो चाइल्ड थ्री, चाइल्ड थ्री को लास्ट में था लेकिन देखो हम फर्स्ट पे ले आए, इसको कर दो चाइल्ड वन और इसको कर दो चाइल्ड टू, ऐसे कर दो आप। तो अब अगर इसके हिसाब से देखेंगे तो चाइल्ड थ्री मेरा कौन सा हुआ, चिंटू। तो अब Chintu is the youngest child हो गया, C H I L D, C H I L D, ठीक है। तो मैंने क्या किया, अलग अलग वैल्यू को यहाँ से डिनोट कर दिया है बाय डिफ़ॉल्ट की जगह, तो आप ऐसे चेंज कर सकते हो। तो अब जैसे चाइल्ड थ्री दिया हुआ है तो सबसे छोटा the youngest child is Chintu, ये रिटर्न होके आ जाएगा हमारे पास। देखो आ गया the youngest child is Chintu, ठीक है। तो आर्बिट्रेरी आर्ग्यूमेंट और आर्बिट्ररी आर्ग्यूमेंट और KEYWORD ARGUMENTS में कोई खास अंतर नहीं है। इसमें आप डिफ़ॉल्ट फंक्शन पे काम करोगे, इस पे आप स्पेसिफिक फंक्शन में काम करोगे जिसमें की वैल्यू आपके हाथ में रहेगी, ठीक है। एक तो ये हो गया। दूसरा दूसरा अगर आप इसी इसी चीज़ को इसी चीज़ को ये जो सेम चीज़ है इसको आप आर्ग्यूमेंट में भी कर सकते हो। कैसे कर सकते हो उसको एक एग्जांपल लेते हैं। <clears throat> आ, मुझे जो जो याद आता जा रहा है ना बेसिकली मैं आपको उसको कंप्लीट कराता जा रहा हूँ। आर्बिट्रेरी, आर्बिट्रेरी इसको बोलते हैं KEYWORD ARGUMENTS, ठीक है। और इसका शॉर्ट फॉर्म होता है star star K W A R G S, यही होता है इसका शॉर्ट फॉर्म। इसको मैं एक बार सर्च कर लेता हूँ क्योंकि मुझे याद है, बट मैं आपको गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देना चाहता। मैं एक बार इसको सर्च कर लेता हूँ, वैसे वही है, मुझे अच्छे से याद है क्योंकि ये यस Python ऑर्गन K W A R G S, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, बिल्कुल यही है।
क्या होता है, हम भी इंसान है ना, काफ़ी पहले मैंने पढ़ा था <laughs> इसका उतना यूज़ नहीं होता इसलिए ओके। तो इसमें क्या होता है ना, आपको डबल, मैंने जो डबल लगाया है ना, इस यहाँ पे डबल लगाना पड़ता है। जैसे आर्ग्यूमेंट में आपको सिंगल करना पड़ता है, इसमें आपको डबल करना पड़ता है अगर आपको एक सिंगल वैल्यू पे देना है तो, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, एक फिर से हम एक डिफाइन कर लेते हैं फंक्शन, और इसको भी मैं नाम दे देता हूँ my F U N C T I O N, my function, ठीक है। अब इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ आर्बिट्रेरी KEYWORD ARGUMENTS, मतलब मैं डबल स्टार से करता हूँ और यहाँ पे दे देता हूँ किड्स, जो मैंने पहले दिया हुआ था। सेम एग्जांपल हम ले रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम प्रिंट कर देते हैं, और प्रिंट क्या कर दें, इसमें दो अलग अलग प्रिंट करेंगे। फर्स्ट नेम लास्ट नेम के लिए हम लास्ट नेम को प्रिंट करेंगे, मतलब हम दो आर्ग्यूमेंट पे खेलेंगे, ओके। यहाँ पे मैं ले लेता हूँ और यहाँ लिखता हूँ his last name is, space दे देता हूँ इसको, और यहाँ पे कॉन्कैटिनेशन यूज़ करता हूँ और इस पे करता हूँ किड्स, ठीक है। स्टार मैंने लिया नहीं, और एक लिस्ट लेता हूँ जैसे मैंने बाकी पे ली थी। लिस्ट में मैं एल नेम दे देता हूँ, ठीक है। अभी हम कीवर्ड के ज़रिए एल नेम को यहाँ से कॉल करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे कॉल किया ना की की और वैल्यू के ज़रिए, हम नीचे से कॉल करेंगे, तो इसलिए जस्ट मैंने यहाँ पे पहले ही उसको डिनोट कर दिया, ओके। अब नीचे आ जाओ, इंडेंटेशन से बाहर आ जाओ, माई फंक्शन पे आ जाओ, ठीक है। अब माई फंक्शन पे पहले मैं दे देता हूँ एक एफ नेम, और इसके अंदर मैं पास करा देता हूँ Sharad, ठीक है। द हिज लास्ट किड्स दिया ना मैंने, तो यहाँ पे कर दो, यहाँ कुछ भी कर दो, चलो यहाँ कर दो, uh, चलो Sharad ही कर दो यार, कोई दिक्कत नहीं है। इसको सेपरेट कर देते हैं कॉमा से। अब देखो यहाँ पे मैं एक एल नेम पास करा रहा हूँ, एल नेम, ठीक है। एल नेम पास करा के मैं यहाँ पे दे देता हूँ खरे, ठीक है। अब देखो इस एल नेम को हमने कहाँ पर प्रिंट करवाने के लिए बोला है, यहाँ पे, इसलिए मैंने इसको एल नेम किया। अब ये क्या करेगा बेसिकली, ये करेगा ये कि पहले इसको प्रिंट करेगा his last name is kid, और लिस्ट के अंदर जो हमने वैल्यू पास करी है एल नेम वाली, इस की को उठाएगा और एक इस की को उठा के यहाँ पे लिख के ये कर देगा his last name is, L name पे क्या वैल्यू थी, खरे, बस खरे को प्रिंट कर देगा, ठीक है। देखो आ गया his last name is Khare, ठीक है। तो इस तरीके से ये आर्बिट्रेरी KEYWORD ARGUMENTS भी काम करते हैं, ठीक है। हो सकता है आपको अजीब सा लग रहा हो ना, तो मैं फिर से वही बोल रहा हूँ कि बने रहना दोस्त, आराम से कर लोगे आप इसको कवर।
ठीक है। अब इसमें ना कुछ कुछ डिफ़ॉल्ट पैरामीटर्स भी होते हैं। मैं यहाँ फिर से एक कमेंट लिखता हूँ और लिखता हूँ डिफ़ॉल्ट पैरामीटर वैल्यू, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कि उनको यूज़ कैसे किया जाता है डिफ़ॉल्ट पैरामीटर वैल्यू को, ठीक है। क्योंकि अगर हम किसी फंक्शन को जब कॉल करेंगे ना विदाउट आर्ग्यूमेंट, तो वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू को यूज़ करेगा, ठीक है। जैसे हम नॉर्मल कॉल कर रहे हैं, ठीक है, एक नॉर्मल वैल्यू को, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक डिफाइन कर देता हूँ फंक्शन, और इस फंक्शन में F U N C T I O N, इस फंक्शन में हम थोड़ा सा कंट्री पे खेलते हैं। जैसे मान लो मैं एक ले लेता हूँ कंट्री, ठीक है, ये कंट्री ले लेता हूँ यहाँ पे, देखो मैंने ऊपर में ही दे दिया ना इसको, जैसे मैंने यहाँ पे देखो कहीं पर आर्ग्यूमेंट के अंदर नहीं दिया हुआ है, मैंने यहीं पर इसको की वैल्यू दे दी। अब मैं यहाँ पे कंट्री को दे देता हूँ मान लो इंडिया, ओके। और अब इसको एक कंडीशन देते हैं कि भाई आप प्रिंट करो, क्या प्रिंट करो, I am from, ठीक है, स्पेस दे देते हैं, स्पेस दे देते हैं यहाँ, sorry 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 sorry, यहाँ पे कॉन्कैटिनेशन, और यहाँ पे दे दो सेम आर्ग्यूमेंट को पास C O U N country, ठीक है। अब हम कंट्री को बाहर डिनोट कर देते हैं माई फंक्शन में, इंडेंटेशन के जस्ट पहले माई फंक्शन, और इसके अंदर मैं पहली कंट्री पास करा देता हूँ, मान लो मैं पास करा देता हूँ इंडिया, ओके। दूसरी कंट्री मैं पास करा देता हूँ यूके, तीसरी कंट्री मैं पास करा देता हूँ ऑस ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक चीज़ मैं छोड़ देता हूँ, मैं जिसकी बात कर रहा हूँ छोड़ना बाय डिफ़ॉल्ट, एक माई फंक्शन, और यहाँ पे मैं इसको छोड़ देता हूँ, मैं नहीं कुछ पास कराता इसके अंदर, ठीक है, मैं कुछ भी इसके अंदर पास जो है वो नहीं कराऊंगा, ओके। और यहाँ पे एक काम करता हूँ, इसको चेंज कर देता हूँ, इंडिया को हटा देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं यूएस यूके हो गया, और यहाँ पे एक कंट्री का नाम बताओ बढ़िया सी, कनाडा कर दो, ठीक है।
देखो हमने तीन कंट्री बाय डिफ़ॉल्ट ली है, मतलब तीन कंट्री की वैल्यू हमने इनपुट करी है, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया। और मैंने क्या किया था, यहाँ पर माई function में एक आर्ग्यूमेंट पास किया था और उस पर एक वैल्यू दे दी थी इंडिया, और यहाँ पर मैंने इसको ब्लैंक कर दिया था। तो क्या लगता है क्या होगा, ये क्या करेगा, जैसे कि मैंने पहले बताया आपको कि आ, अगर कोई आर्ग्यूमेंट आप देना भूल गए हो या फिर वो और function जो है विदाउट आर्ग्यूमेंट है, तब जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है, ठीक है, इसकी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है उस डिफ़ॉल्ट वैल्यू को वो यहाँ पे पुटअप कर देता है। तो अभी मेरे पास जो आउटपुट आने वाला है वो आउटपुट क्या आएगा, I am from Canada, I am from UK और I am from India, ये यहाँ से उठा लेगा। तो I am from India third आएगा और I am from Australia fourth आएगा। इसको एक बार एग्जीक्यूट करते हैं। देखो I am from Canada हमारा पहला, I am from UK second, I am from India. देखो इसने इस आर्ग्यूमेंट से यहाँ पे फिलअप कर दिया बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू, ठीक है, और I am from Australia हमारा ये फोर्थ आ गया, ठीक है। ये होती है बेसिकली हमारी डिफ़ॉल्ट पैरामीटर वैल्यू, ठीक है। अब मान लो कि एक मुझे आर्ग्यूमेंट जो है मेरे, इन आर्ग्यूमेंट में मैं एक एक वैल्यू पास कर रहा हूँ, एफ नेम किया, एल नेम किया, है ना, इस तरीके से मैं पूरी वैल्यू पास कर रहा हूँ। लेकिन मान लो मैं यहाँ पे एक लिस्ट देना चाहता हूँ, पूरी की पूरी एक लिस्ट बनाना चाहता हूँ, मतलब लिस्ट के ज़रिए लिस्ट को पास करके उसको एज अ आर्ग्यूमेंट में चेंज करवाना चाहता हूँ। ये जनरली बहुत ज़्यादा किया जाता है। ये कैसे करते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे एक कमेंट लेता हूँ, यहाँ लिखता हूँ passing a list as an argument, okay. नीचे आ जाओ। देखो कोई भी डेटा टाइप आर्ग्यूमेंट में स्टोर हो सकता है, पहली चीज़, ठीक है। और आप उस आर्ग्यूमेंट को किसी भी function में कॉल कर सकते हो, चाहे वो स्ट्रिंग हो, कोई नंबर हो, कोई लिस्ट हो, कोई डिक्शनरी हो, कुछ भी हो। ये सब मैंने आपको प्रीवियस पूरे चैप्टर्स में बताया हुआ है, ठीक है। और उसे बिल्कुल function जो होता है वो एक जैसे डेटा टाइप के जैसे ही ट्रीट करता है, चाहे वो कुछ भी हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आप किसी लिस्ट को एज एन आर्ग्यूमेंट लेते हो तो स्टिल वो function पे लिस्ट के जैसे ही पहुंचेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है। मैं देखो इसको दिखाता हूँ आपको एग्जांपल। मैं एक function बनाता हूँ, डिफाइन करता हूँ और इसको माय function लेता हूँ, ओके। और इसके अंदर मैं एक कैटेगरीवाइज कर देता हूँ, मान लो मैं यहाँ पे दे देता हूँ फूड, ठीक है, अब मैं लेता हूँ यहाँ पे फॉर लूप का यूज़ करूँगा, क्योंकि मुझे क्या करना है, लिस्ट के थ्रू आपको एक एक चीज़ें प्रिंट करके दिखानी है। ठीक है, लिस्ट के थ्रू हम क्या करेंगे, एक एक functions को कॉल करके उस लिस्ट की सारी वैल्यू को प्रिंट करेंगे, तब आप क्लियर हो जाओगे कि लिस्ट इसमें कैसे वर्किंग कर रहा है। मैंने एक function बनाया, उसका नाम दिया मैंने फूड। फूड के अंदर अभी मैंने कुछ स्टोर नहीं करवाया हुआ है, ठीक है, कुछ भी स्टोर नहीं कराया हुआ है मैंने अभी। <clears throat> तो मैं यहाँ क्या करूँगा, फॉर आई, मैंने आपको बताया था ना कि आई से करते हैं हम, ठीक है, फॉर लूप का इस्तेमाल, फॉर आई इन फूड, ठीक, इसको कंडीशन दे दो, ठीक है। अब यहाँ पे कर दो आप प्रिंट आई, ठीक है। अब यहाँ पे बैक आ जाओ, मैंने एक function बनाया है फूड नाम का, उसके अंदर मैंने बोला है इंक्रीमेंटेशन, मतलब फॉर लूप मैंने चलाया है उसके अंदर, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस function को एक दूसरे function में कॉल आउट करूँगा या एक लिस्ट के अंदर कॉल करूँगा कि वहाँ पर भी इसका इंक्रीमेंटेशन हो, वन बाय वन वो पुट करे। तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, एक लिस्ट बनाता हूँ नई, एक फ्रूट नाम की लिस्ट बनाता हूँ, ठीक है, फ्रूट्स नाम की एक लिस्ट बनाता हूँ और इसके अंदर मैं एप्पल पास कर देता हूँ, इसके अंदर मैं बनाना पास कर देता हूँ और इसी के जस्ट अंदर मैं एक चेरी पास कर देता हूँ। ये मैंने एक लिस्ट बना ली। अब मैं क्या करूँगा, इस लिस्ट के अंदर जो मेरा function था इसको कॉल कर देता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, सिंपल माई function, और इसके अंदर मुझे क्या पास कराना है, मुझे उस लिस्ट को पास कराना है। कौन सी लिस्ट, फ्रूट्स वाली। बस मैंने यहाँ पर एक function डिफाइन किया, उसके अंदर मैंने बोला कि भाई आप जो भी कुछ करोगे, जो भी पैरामीटर पास करोगे, कुछ भी करोगे, उसको आप इंक्रीमेंटेशन करते जाना फॉर लूप के ज़रिए। फिर मैंने एक लिस्ट ले ली, लिस्ट मैंने एक नया लिस्ट बनाया, नया लिस्ट में मैंने तीन वैल्यू पास करी और अपने जो इंक्रीमेंटेशन वाला function था उसको उसके अंदर पास करा दिया। सिंपल है, ओके। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा तो ये क्या होगा, एप्पल बनाना चेरी मेरे पास एज अ स्ट्रिंग के रूप में आ जाएगा। जैसा मैं लिस्ट में करता था, जब मैं फॉर लूप का यूज़ करता था तो वो लिस्ट के जैसे नहीं, वो एक स्ट्रिंग के जैसे आता था, है ना। वैसे ही इसमें भी जब मैंने माई function को कॉल किया और मैंने जो लूप था उसको माई function में सेव करवा दिया और सीधे मैंने लिस्ट से उसको कॉल कॉल कर लिया, तो मेरे पास जो भी आउटपुट आएगा वो एक स्ट्रिंग के रूप में आएगा, लिस्ट के रूप में नहीं आएगा। ओके, इसको देखते हैं क्या हो गया, थोड़ा सा टाइम ले रहा है ये। एक बार फिर से एग्जीक्यूट करता हूँ मैं इसको।
देखो आ गया एप्पल बनाना चेरी, ये एक स्ट्रिंग के रूप में आया। इसका हम टाइप देखेंगे तो ये स्ट्रिंग है, क्योंकि अगर लिस्ट होता तो फिर इस तरीके से स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर ही आता। ठीक है, आई थिंक आपको ये क्लियर हो गया होगा, नहीं हुआ होगा तो फिर से एक बार देख लेना। ठीक है, अब इसमें एक चीज़ और होती है, मैं आपको इसमें रिटर्न वैल्यू के बारे में भी बता देता हूँ, क्योंकि हम functions पे काम कर रहे हैं तो लगभग लगभग मैक्सिमम चीज़ें क्लियर कर लेते हैं ताकि फ्यूचर में हमको वापस उसको ना देखना पड़े। यहाँ पे मैं दे देता हूँ रिटर्न वैल्यू वैल्यूज़। ठीक है, तो मान लो आम, आप चाहते हो किसी function को इसकी उसकी वैल्यू रिटर्न करवाना, तो आप रिटर्न स्टेटमेंट का यूज़ करोगे। मैं इसको पूरा लिख देता हूँ, to let a function return a value then you use return statement. ठीक है, ये किस चीज़ की हम बात कर रहे हैं, फिर से एक एग्जांपल लेते हैं। मैं एक function डिफाइन करता हूँ, my function F U N C T I O N, okay, my function define करके मैं इसके अंदर एक वैल्यू पास करा देता हूँ, मान लो x। ठीक है, और इस x को कंडीशन दे देता हूँ कि आप प्रिंट ना करके रिटर्न करो, क्योंकि ये भी वैल्यू को रिटर्न करेगा। ठीक है, लिखेगा। ओके, एक तरह से ऐसे समझो कि फाइव यहाँ कर दो फाइव इंटू एक्स। ठीक है, आप ध्यान से देखना मैंने क्या किया। मैंने एक function बनाया x नाम का, x के अंदर की वैल्यू मैं अब नीचे पास कराऊंगा और मैंने उसको बोला कि जो भी वैल्यू पास कराऊंगा उसको फाइव से आप मल्टीप्लाई करते जाना। ओके, अब मैं नीचे आ जाता हूँ, इंडेंटेशन से बाहर आ जाता हूँ। अब यहाँ पे देखो मैं प्रिंट देता हूँ, मैं यहाँ पे प्रिंट क्या करता हूँ, माई function, मैं function ले लेता हूँ हमारा, ठीक है, और function में इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ थ्री। ठीक, मतलब पहला function, पहला x मेरा हो गया थ्री। अब मैं दूसरा x ले लेता हूँ, इसके अंदर फिर से माई function पास कराता हूँ और इसके अंदर दे देता हूँ मान लो फाइव, फिर से ले लेता हूँ एक, ये मैं आपको एग्जांपल के लिए ले रहा हूँ। इसके अंदर फिर मैं माई function बनाता हूँ और इसके अंदर मैं पास करा देता हूँ इस बार नाइन। तो ये तीन वैल्यू आ गई मेरे पास में। पहले वाले x में आया थ्री, फिर दूसरे में फाइव, फिर तीसरे में नाइन। ठीक है, मैं माई function में तीनों को डिनोट करता जा रहा हूँ। तो पहला का आंसर क्या आएगा, फिफ्टीन आएगा, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन। दूसरे का आएगा ट्वेंटी फाइव, तीसरे का आएगा फोर्टी फाइव। ठीक है, देखो एग्जीक्यूट करते हैं इसको।
देखो 15, 25, 45, मतलब रिटर्न फंक्शन का आप यूज़ यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। इस स्टेटमेंट का यूज़ आप कर सकते हो जब आप कोई वैल्यू को रिटर्न कराना चाहते हो और प्रिंट आप साथ में देना चाहते हो without adding any more argument, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हो। इसी में एक होता है पास स्टेटमेंट। पास स्टेटमेंट मैंने आपको सारे डेटा टाइप में क्लियर किया था, लेकिन फिर भी मैं एक बार फिर से क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। The pass statement, M E N T S, okay, sorry S नहीं आता। क्या होता है, आपको पता है कि कोई भी फंक्शन जो है वो एम्प्टी नहीं हो सकता, उसके अंदर कोई भी आर्गुमेंट होना ही चाहिए तभी होता है। लेकिन किसी रीज़न की वजह से आ, आपके पास कोई कंटेंट नहीं है या कंटेंट है तो वो आपको बाद में मिलने वाले हैं, या आपको पता नहीं है वो फ्यूचर में आपको डिनोट होंगे आ, किसी फंक्शन से, किसी दूसरे फंक्शन से आपके पास आएंगे। तो आप क्या करो, उस स्टेटमेंट में एरर आए तो आप वहाँ पे उस फंक्शन में एरर को बचाने के लिए पास स्टेटमेंट का यूज़ करोगे, ठीक है। कैसे करोगे, मान लो मैंने यहाँ पे एक फंक्शन डिफाइन किया और यहाँ कर देता हूँ माय फंक्शन, ये मैंने एक नया फंक्शन डिफाइन किया अंडरस्कोर, ओके। और देखो इसके अंदर मैंने कोई वैल्यू पास नहीं करी है, कुछ वैल्यू मैंने इसके अंदर पास नहीं किया, ना मैं आगे कुछ लिखने वाला हूँ, ना उसको किसी स्टेटमेंट से इनपुट देने वाला हूँ, लेकिन मुझे ये फंक्शन बना के रखना है ताकि मैं इसको प्रॉपरली बाद में याद कर सक करके इस पर वैल्यू पुट अप कर सकूं, इस पर आगे का कोड कर सकूं और इसको कहीं डिनोट कर सकूं, लेकिन मुझको ये बना के रखना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपल पास स्टेटमेंट को पास कर दूंगा, तो ये क्या करेगा, एरर नहीं आएगा। अगर मैं यहाँ पे इसको खाली छोड़ दूँ तो देखो एरर आएगा, ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। देखो ये भी पूरा रेडिश हो गया, यहाँ पर भी ये एरर आ गया, क्या, एक्सपेक्टेड इंडेंटेड ब्लॉक या जो भी है, ठीक है। तो इस एरर से बचने के लिए मैं यहाँ पे पास स्टेटमेंट पास कर दिया, ख़त्म। अब मैं आगे अपना कोई भी काम कर सकता हूँ, ये एज इट इज़ फंक्शन बना रहेगा, ठीक है। ये आप कर सकते हो, ओके। तो फंक्शन के लगभग जितने भी पार्ट्स होते हैं, इससे ऊपर फंक्शन में कुछ नहीं है। जो भी होता है मतलब आप यहीं पर कर सकते हो अंदर पे, इससे ऊपर कुछ भी नहीं होता है। कोई भी आप बड़े से बड़े कोड, बड़े कोड ले लो, मैंने इसके अंदर, इस चैप्टर के अंदर सारी चीज़ें मैंने आपको समझा दी हैं।
ठीक है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार आप इसको थॉरो करो, और जब थॉरो करने के बाद आप आगे बढ़ते जाओगे और हम कोई प्रोग्राम बनाएंगे, आपको आसानी से ये रिकॉल हो जाएगा कि हाँ मैंने इस चैप्टर में ये चीज़ पढ़ी थी, ओके अब समझ में आया कि ये चीज़ कैसे यूज़ होती है। उस समय आपको ये रिकॉल हो जाएगा। तो अगर आपको जो समझ में नहीं आया होगा उसको रट्टा मार लेना, मैं फिर से बोल रहा हूँ रट्टा मार लेना, और जो समझ में आ गया होगा वो तो वेल एंड गुड है, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे आप इसको दो तीन बार पढ़ोगे तो आप समझ जाओगे। ठीक है, तो ये था हमारा Python functions. और नेक्स्ट में आपको इसका और कोर जो होता है हम उसके बारे में समझेंगे कि एक लैम्डा फंक्शन होता है, ठीक है, उस पर हम आर्ग्यूमेंट, एक्सप्रेशंस इसको कैसे लेते हैं। ओके, चलो ठीक है।